सब्सक्राइब कीजिए हमारे और आपके चैनल को इस सब्सक्राइब बटन को किलिक करके और साथ में बेल आइकन को भी किलिक कर दीजेगा लेटेस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हे गाइस आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं Samsung Galaxy A50 के बारे में अगर हम बात करते हैं तो आपको लेना है Samsung Galaxy A10 Prism White Color का ओप्शन और आपको चाहिए in-display finger finger sensor लेकिन आपका बजट है नहीं उतना कि आप Samsung Galaxy A10 ले सके तो आपके लिए Samsung ला रहा है उसी का छोटा भा पर खुबसूरत लग रहा है अगर हम लोग बात करते हैं तो Samsung A50 को launch करेगा 28 फरवड़ी को और इसमें आपको काफी color option है पर देखने को मिलेगा अगर हम लोग बात करते हैं तो यहां पर एक red color भी निकल के सामने आ रहा है और बता जा रहा है कि Samsung Galaxy A30 में आपको red color का option भी द sensor नहीं मिलेगा आपको in display finger finger sensor देखने को मिलने वाला है लेकिन आप सोच रहे कि Samsung Galaxy A10 की तरह है इसमें आपको ultrasonic finger finger sensor देखने को मिलेगा तो जी नहीं यहां पर आपको optical finger finger sensor देखने को मिलेगा जीस तरह से आप लोग ने देखा था OnePlus के 60 में है तो यह बात आप लोग ध्यान मिलर जो कि देखने में काफी खुबसुदत लग रहा है लेकिन इसे आप Samsung Galaxy A10 से compare नहीं कर सकते हैं वहाँ पर आपको glass metal finish दे आ जा रहा है और आपको plastic finish दे आ जा रहा है कोई बात नहीं प्लास्टिक से जादे डूरेवल है आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगा लेकिन हा अगर Samsung इस phone की pricing 20,000 से उपर रखता है तो आप expect करते हैं कि at least glass metal यहाँ पर देना चाहिए था लेकिन आप कोई बात नहीं दे रहा है तो लोग जीद भी नहीं कर सकते हैं phone काफी अच्छा होने वाला है मेरे नजर में और सभी कुछ इस phone का मुझे अच्छा लग रहा है आप लोग क्या सोचते हैं आप मुझे कंचक से ने बताईएगा और Samsung Galaxy A30 की बात करें तो यहाँ पर आपको काफी नए color option देखने को मिलेगा आपको एक blue भी बिल रहा है और red और देखते हैं कि Samsung और कौन से color ने हाँ पर introduce करता है तो यहाँ पर कुछ live images तो उसी कभी लीकों के सामने आ गया है देखते हैं आप Samsung क्या करता है और Samsung Galaxy M30 तो आहीं रहा है 27 फरवड़ी को तो और इससे पहले मैं आपनों को बताना चाहूंगा कि Samsung का A30 है और Samsung का A50 है इसे बता जा रहें कि MWC में ओलोग दिखा सकते हैं आपनों को पता है कि अभी बार्सोलान में MWC चल रहा है Mobile World Congress 2019 तो बता जा रहें कि Samsung वहाँ पर अपना Samsung Galaxy A30 और Samsung Galaxy A50 को वहाँ पर दिखाए जा सकता है देखते हैं क्या होता है तो प्लिज वीडियो को लाइक कर देजेगा न बता जाए